नमस्कार, आप देख रहे हैं Eknews24 और मैं हूं स्वाति आपके साथ। bihar में एनडीए की सरकार तो बन गई है, लेकिन नई सरकार बनने के बाद भी हर तरफ फिलहाल एक ही सवाल उठ रहा है कि आखिर bihar में कैबिनेट का विस्तार कब तक होगा। साथ ही आपको बता दें कि लोकसभा चुनाव बेहद नजदीक और ऐसे में अभी तक bihar में जो सीट शेयरिंग का मुद्दा है वो भी हल नहीं हुआ है। वहीं तमाम मुद्दों पर सूत्रों के हवाले से दावा किया जा रहा है। तो चलिए हम खबर में विस्तार से जानेंगे कि आखिर bihar में कैबिनेट का विस्तार कब तक होगा और सीट शेयरिंग का जो मुद्दा है इस पर फैसला कब आएगा, कब सीट के बंटवारे bihar में लोकसभा चुनाव को लेकर होंगे। bihar की एनडीए सरकार में नीतीश मंत्रिमंडल का विस्तार कब होगा, bihar के सियासी हलके में इसकी खूब चर्चा है, लेकिन मंत्रिमंडल विस्तार के समय को लेकर तस्वीर साफ नहीं हो पा रही है। अब सूत्रों के हवाले से जो खबर आ रही है उसके मुताबिक नीतीश कुमार के विदेश दौरे से लौटने के बाद सीट बंटवारा और मंत्रिमंडल विस्तार दोनों होने की पूरी संभावना है। खबर है कि आचार संहिता लागू होने के पहले नीतीश कुमार अपने मंत्रिमंडल का विस्तार कर सकते हैं। फिलहाल नीतीश कुमार के मंत्रिमंडल में आठ मंत्री हैं और नीतीश कुमार को मिलाकर कुल नौ होते हैं। वहीं सूत्र बताते हैं कि नीतीश कुमार का मंत्रिमंडल का जो विस्तार है वो जदयू कोटा से अधिकांश मंत्रियों को रिपीट किया जा सकता है। वहीं संजय झा वाले मंत्री पद पर किसी नए चेहरे को मंत्री बनाया जा सकता है। जदयू कोटे से एक मंत्री को ड्रॉप करने की भी खबर सामने आ रही है, उनके जगह किसी और को जगह मिल सकता है। खबर ये भी है कि कुछ मंत्रियों के विभाग में भी बदलाव किया जा सकता है ताकि लोकसभा चुनाव और आने वाले विधानसभा चुनाव को देखते हुए काम में तेजी लाई जा सके। नीतीश कुमार के एक मंत्री की लोकसभा चुनाव भी लड़ने की संभावना है। वहीं दूसरी ओर बीजेपी कोटा को लेकर चर्चा का बाजार बेहद गर्म है। खबर है कि पिछली बार जब एनडीए की सरकार थी तब जिन्हें मंत्रिमंडल में शामिल किया गया था उनमें से कई का पत्ता कट सकता है और उनकी जगह युवा और नए चेहरे को जगह मिल सकती है। जातिगत गणना के रिपोर्ट के बाद बीजेपी की पूरी कोशिश होगी कि जातीय समीकरण को भी मंत्रिमंडल में साधने की कोशिश की जाए। बहरहाल अब नजरें नीतीश कुमार पर टिकी है, जो कि सोमवार को यानी कि आज भारत आ रहे हैं। नीतीश कुमार को देर शाम आज पटना लौटने की संभावना जताई जा रही है। तो जैसा कि आपने सुना, सूत्रों के हवाले से ये दावा किया जा रहा है कि नीतीश कुमार जो कि फिलहाल विदेश दौरे पर हैं, आज शाम तक वो पटना वापस लौट आएंगे और नीतीश कुमार के वापस लौटने के बाद bihar में जो कैबिनेट विस्तार पे सवाल उठ रहे थे तो जल्द ही bihar में कैबिनेट का विस्तार भी हो जाएगा और लोकसभा चुनाव को लेकर सीट शेयरिंग का जो मुद्दा है इस पर भी जल्द फैसला आएगा। फिलहाल इस वक्त की खबर में इतना ही और ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही हमारे यूट्यूब चैनल Eknews24 को सब्सक्राइब कर ले। यदि आप हमें Facebook पर देख पा रहे हैं तो हमारे Facebook पेज को भी फॉलो करें। धन्यवाद।